हलो दोस्तो नमस्कार स्वागत है आप सब का आपके अपने यूटूब चैनल स्टेडी के फेपे दोस्तो आज हम बात करेंगे इंडिया एंड स्रिलंका के इंडिया और सिलंका के बॉर्डर को कौन सेपरेट करता है जैसे भारत और पाकिस्तान की सीमा की जो है अलग करने माली रेखा का नाम रेट क्लिफ रेखा है वैसे ही मैक मुहन रेखा भारत और चीन के बीच की सीमा है तो वैसे ही कौन सी जो रेखा या खाणी है जो भारत और स्रिलंका को अलग करता है दोस्तो सिलंका और माल्दियू भारत के पडोसी द्वीप हैं भारत और सिलंका को पाक स्टेट से अलग किया गया है पाक स्टेट भारत और सिलंका के बीच बंगाल की खाणी का एक खाणी है यह तमिल नाडू जो भारत का राज है और जाफ़ना जिला जो सिलंका के बीच इस्तिज है पाक स्टेट दच्छिन की ओर से घिरा है पंबन दिप एडम बरीज यानि जिसको राम बरीज बोला जाता है और मन्नार की खाणी से मन्नार दिप जो सिलंका में है स्ट्रेट का नाम मदरास के पूर गवर्नर रोबर्ट पाक के नाम पर रखा गया है दोस्तों इंडिया और सिलंका को अलग करने वाली जो खाणी है या जो स्ट्रेट है उसका नाम पाक स्ट्रेट है आपको याद रखना है कि पाक श्टेट जो है इंडिया और सिलंका के अलग करती है जो इंडिया के तमिल नाड़ और सिलंका के जाफना जिला के बीच इस्थित है ऐसे ही रेट क्लिव रेखा भारत और पाकिस्तान के बीच की सीमा रेखा है मायक मोहन रेखा भारत और चीन के बीच की रेखा है कच्छ की खाणी अरब सागर का एक inlet है जो कच्छ के रण और पच्छिम मद्धिम भारत के काठियावार प्रायदीब के बीच फैली हुई है खमभात की खाणी अरब सागर पर एक खाणी है ये सब तत्थ आपको याद रखने हैं, काफी important तत्थ हैं, तो दोस्तों ऐसे ही देखते रहें, study cave चैनल को subscribe ना किया हैं, तो दोस्तों subscribe कर लें, धन्यवाद